To this video. My name is Gautam Verma. I'm an astrologer, tarot grandmaster, Reiki grandmaster. आज की इस खास वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं एक कुंडली को आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ और उसके साथ साथ मैं आपको कुछ रिव्यूज़ के बारे में भी आज आपको बताने जा रहा हूँ कि जो मेरे एक्सपीरियंसेस रहे के पी Astrology को लेके। ये जो चार्ट आपके सामने खुला है, ये किसी व्यक्ति का चार्ट है जो मैं आपको उनका नाम नहीं बताऊंगा, लेकिन वो हमारे एरिया में ही रहते हैं और वो रिसेंटली इलेक्शंस में खड़े हुए और इलेक्शंस जीत भी गए। ठीक है जी, जब ये चार्ट मेरे सामने लाया गया था तब सबसे पहले मैंने क्या इनका देखा था, मैंने टेंथ कस्प देखा था जो कि जुपिटर है और टेंथ कस्प पर सब लॉर्ड जुपिटर है और आगे केतु के रिजल्ट्स दे रहा है। अगर हम पूरे सिग्निफिकेशंस की बात करें, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस नोट पैड में, इसमें टू सिक्स एंड इलेवन का कॉम्बिनेशन है। तो यहाँ से मैंने जजमेंट ये लगाई कि ये जो व्यक्ति है बहुत अमीर व्यक्ति है। तो मैंने इनसे पूछा कि क्या आप अमीर हैं और क्या आपको फादर की तरफ से पैसा ज़्यादा मिला है? उन्होंने कहा बिल्कुल, मुझे मेरे फादर की तरफ से ही ज़्यादा वेल्थ मिली है और मैं बहुत ही अमीर हूँ। तो इलेक्शंस के लिए ये प्रेडिक्शन की गई थी कि ये इलेक्शन जीत जाएंगे। उसके कोई कई और भी कारण थे, जैसे कि उस दिन जिस दिन सत्रह तारीख को रिजल्ट आना था इनका, उस दिन इनकी अंतर्दशा लग रही थी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं सत्रह फरवरी को रिजल्ट आया था, तो ये रहा, आप देखिए कि राहु का उस दिन इनका प्रभाव था और राहु इनको वैसे भी शे दे रहा है, दो शे दे रहा है। और वैसे भी अगर आप देखें तो राहु को पॉलिटिक्स के साथ बहुत जोड़ के देखा जाता है और जुपिटर कस्पल सबलॉर्ड जो है पावर को डिपिक्ट करता है, ठीक है, पावर अथॉरिटी को डिपिक्ट करता है, ठीक है जी, एक किंग प्लेनेट आ गया, ठीक है। फिर इस वैदिक के भी हमने आस्पेक्ट्स देखे थे, इनके लगन चार्ट में भी देखे थे काफ़ी आस्पेक्ट्स, और उन सब के बाद मैं ये निष्कर्ष पे पहुंचा था कि आप जीत जाओगे। तो इन्होंने खुद ही ये कहा था कि देखिए मेरे जीतने के तो चांसेस है नहीं, लेकिन आप कहते हैं तो मैं मान लेता हूँ कोई उपाय। तो मैंने कुछ रेमेडीज़ भी बताई, लेकिन ये ऐसा जीते इलेक्शन में कि आज तक हमारे शहर में इतनी बढ़िया विक्ट्री किसी की नहीं हुई कि ऑपोजिशन को तो बिल्कुल ही वोट थी ही नहीं कुछ भी। और उसके बाद ये बहुत ही खुश हुए, बहुत ही प्रभावित हुए। लेकिन इनका अगर हम दूसरा एस्पेक्ट देखें लाइफ का, वो है इनकी मैरिज। मैरिज इनका देखिए कस्पल सबलॉर्ड बनता है राहु, ठीक है जी, और राहु और मून का कंजंक्शन हो गया और ये अच्छा संकेत नहीं है और ये मैरिज पर्सन को करवाता नहीं है नॉर्मली। छः और बारह देखिए इनका सिग्निफिकेशन आ रहा है। अगर हम पूरे कस्प की बात करें, पूरे कस्प में राहु है, केतु भी साथ में जुड़ गया, ठीक है, नॉर्थ प्लैनेट जुड़ गए और ये दुश्मन जुड़ गए, मार्स भी जुड़ गया, साथ में मून भी जुड़ गया वहाँ पे। तो देखिए सारे के सारे हम कह सकते हैं बैड प्लैनेट्स, बैड प्लैनेट्स के साथ साथ उनके बैड सिग्निफिकेशंस भी। कई बार यही प्लैनेट पर्सन को राजा बना देते हैं, लेकिन इस केस में ऐसा नहीं है। इस केस में तो इनकी ये Prediction की गई है कि इनकी मैरिज होना ही बहुत डिफिकल्ट है, ठीक है जी। तो इनको रियलिस्टिक होना पड़ेगा कि मैरिज को लेकर शायद ये इनको निराशा लाइफ में रह सकती है। जैसे कि सलमान खान जी हैं, कितने बड़े एक्टर हैं, लेकिन उनकी लाइफ में मैरिज प्रॉमिस ही नहीं थी। तो इनकी लाइफ में जो है इलेवन जैसे यहाँ पे मिसिंग है, तो हम ये कह सकते हैं कि इनका लीगल टाई अप नहीं होगा, मैरिज होगी, अनल हो जाएगी, ठीक है। और ऐसा हुआ भी, इनकी एक मैरिज हुई थी वो अनलमेंट होगी उसकी, और बिल्कुल वही इनका आया।
और वो मैरिज आगे रजिस्टर ही नहीं हो पाई, बिल्कुल होते ही थोड़ी देर बाद ही वो अनलमेंट उसका हो गया था मिस रिप्रेजेंटेशन के चलते, ठीक है जी। तो ये इन्होंने कहा कि आप बिल्कुल ठीक बता रहे हैं, ऐसा ही इनके साथ हुआ था। तो गाइस केपी Astrology में सब कुछ हम लॉजिक के साथ बताते हैं, ठीक है जी। किसी की Health प्रॉब्लम भी देखनी है, जैसे कि इसका सिक्स्थ कस्प अगर हम देखें तो वीनस यहाँ पे है इनका, तो वीनस की प्रॉब्लम होती है Diabetes, ठीक है जी। Diabetes है, स्किन प्रॉब्लम होती है इसकी ज़्यादा, और साथ में सैटर्न है, नर्व्स को लेके कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम है। तो मैंने इनको पूछा कि आपको नर्व्स की कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, ये सब है, इन्होंने कहा बिल्कुल है, ठीक है जी, इनको ये सब प्रॉब्लम्स थी, ठीक है जी। और इनका अगर हम फर्स्ट कस्पल सबलॉर्ड देखें वो जुपिटर है, और यहाँ से इनको रिलीजियस बनाता है, ये बहुत ही रिलीजियस नेचर के व्यक्ति हैं, ठीक है जी। और कुछ चीज़ें हम यहाँ पे देख के ईजिली यहाँ पे बता सकते हैं, जैसे सैटर्न सेकंड कस्पल सब लोग ये नॉन वेज बहुत खाते हैं, ठंडा खाना ज़्यादा खाते हैं, ठीक है जी, ये सारी चीज़ें इसमें आ गई। तो व्यक्ति भी खुश होता है जब जब उसको ओवरऑल गाइडेंस मिलती है, ठीक है जी। और जैसे डाइवोर्स का प्रॉमिस भी अगर हम देखें किसी की लाइफ में, तो जैसे कि इनका यहाँ पे वन सिक्स और टेन भी अगर होता तो हम कह सकते थे भाई आपका डाइवोर्स होके रहेगा। वन सिक्स है लेकिन टेन नहीं है, ठीक है, और साथ में इलेवन भी मिसिंग है, ठीक है जी। इलेवन तो लीगल टाई अप होगा तो डाइवोर्स होगा, तो फिर हमने सेकंड मैरिज भी देखी तो वो भी नहीं थी इसमें। तो इस केस में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड केस था। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कुछ रीसेंट Reviews की। कुछ क्लाइंट्स ने मुझे Reviews दिया है, ठीक है जी, और ये यहाँ पे रिव्यू आया है कि इनको कुछ टाइम पहले मैंने इनको रीडिंग दी थी रिलेशनशिप को लेके, ठीक है जी। उनको बताया था कि तीन महीने बाद रिलेशनशिप ठीक हो जाएगी, दस दिसंबर के बाद सही होने के चांसेस हैं। इन्होंने खुद पे कंट्रोल कर लिया, डिस्टेंस भी मेंटेन कर लिया, और उसके बाद जो है इनका रिलेशन बहुत बढ़िया हो गया। उन्होंने इन, इनसे बहुत अच्छी मुलाकात की। और ये जैसे कि मेरे ग्रुप में रिव्यू आया है, thanks a lot Gautam ji and grid आपकी वर्क कर रही है, और उससे फ्रेंड को इनको जॉब मिल गई। और इस ग्रिड के बारे में मैं भी आपको किसी वीडियो में बताऊंगा। ग्रिड मेकिंग एक प्रोसीजर होता है जिसके चार्जेस हीलिंग के होते हैं हंड्रेड रुपी पर डे। आपकी कोई विश है, जैसे कि आप चाहते हैं कि आप करियर में आगे बढ़ें, ठीक है जी, जैसे कि करियर में आगे बढ़े तो हम रेकी हीलिंग उसके ऊपर उसके लिए करते हैं। रेकी हीलिंग डायरेक्टली अगर हम करें तो वो Health को अच्छा बनाती है। किसी की कोई Health प्रॉब्लम है उसका निवारण करना हो तो हम भगवान शिव की उस शक्ति को आपकी ओर चैनलाइज करते हैं, जिसको बोलते हैं मृत संजीवनी ऊर्जा, और व्यक्ति जो है थोड़े ही दिनों में रिकवर कर जाता है। हर डेडली से डेडली डिसीज़ का इसमें निवारण होता है, और डिपेंड करता है कि कोई व्यक्ति कर्मास कैसे हैं कि उसको कितने परसेंट रिलीफ मिलेगा, ठीक है जी। प्लैनेट्स भी इसमें रोल प्ले करते हैं। तो ग्रिड के ऊपर हम बाद में किसी दिन चर्चा करेंगे। और यहाँ पे अगर हम बात करें आगे रिव्यू जो आया है, इसमें इन्होंने आ, मामा जी को इनको लॉस होने का बताया गया था और वो वैसा वैसा ही हुआ। महाशिवरात्रि के आसपास ये रिव्यू आया था। और ये किसी को मैंने बताया कि आपके हस्बैंड आईपीएस ऑफिसर हो सकते हैं, और और काफ़ी वो जो क्योंकि कॉन्कर का कार्ड आया था एक एस ऑफ सोर्ड्स जिसको हम बोलते हैं, एस ऑफ सोर्ड्स एक कॉन्करर का कार्ड होता है, पर्सन का जो मिलिट्री एम्बिशंस होते हैं। और मैंने इस प्रकार उनको जो बताया था बिल्कुल वो ठीक निकला, वो आईपीएस ऑफिसर ही निकले और बहुत ही एम्बिशियस हैं।
एक्सक्यूज मी फिर उसके बाद बात करें तो मीनाक्षी जी का ही आगे रिव्यू आया है कि उनको गाइडेंस बहुत अच्छे से प्रोवाइड की गई है एडवाइस काफ़ी अच्छे से प्रोवाइड की गई है। और इनका भी रिलेशनशिप के ही रिलेटेड मामला था और बहुत अच्छी इनकी जो है इनको एडवाइस प्रोवाइड की गई और जो डेट्स बताई थी अप्रोक्सीमेटली तब तब जाके इनका सोल्यूशन आ गया था। ठीक है जी, ये कुछ रिव्यूज़ हैं और ये सबसे बढ़िया रिव्यू अगर हम बात करें तो ये है कि 20 जनवरी 2021 को मैंने लिखा था, यानी ये लिखा तो गया था मई 2020 में कि 20 जनवरी 2021 को आपको प्रमोशन मिल जाएगी। एडवांस में ही छः महीने, सात महीने जो भी वो डेट रही होगी, मुझे एग्जैक्टली डेट नहीं याद उन्होंने कब कंसल्टेशन मेरी ली थी, लेकिन उनको जब प्रमोशन मिली उसी कंपनी में, क्योंकि प्रोडिक्शन ये की गई थी प्रमोशन भी होगी उसी कंपनी में होगी और 2021 की जनवरी महीने की 20 तारीख को होगी। आप मानोगे नहीं 20 तारीख को ही जनवरी महीने की 2021 को प्रमोशन हुई उसी कंपनी में। तो वो बहुत ही व्यक्ति खुश हुए, उन्होंने फिर दोबारा से मेरी service ली और मैं बहुत धन उनको धन्यवाद देता हूँ। Thank you so much for taking my service. आगे हम देखें तो किसी को बहुत फ़ायदा हुआ, उनको जो है उनका सीनियर स्किल मिल गया था, तो उन्होंने मुझे अपना रिव्यू भेजा। तो ये गाइस कुछ रिव्यूज़ हैं। वैसे तो रिव्यूज़ मेरे अगर आप जाएँ स्क्रॉल करेंगे मेरी फेसबुक पेज के ऊपर, जो कि स्पिरिचुअल Health एंड सक्सेस इसका नाम है, जिसको आप गौतम एनजेड भी अगर डालेंगे तो आ जाएगा Facebook dot com slash Gautam N Z. तो वहाँ पे आपको मेरे रिव्यूज़ सारे दिख जाएंगे लोगों के, और ये सारे बोनाफाइड रिव्यूज़ हैं। ये सारे लोग कस्टमर्स मेरे क्लाइंट्स हैं, कईयों ने तो सारे प्रूफ के साथ ये देखिए उनको service प्रोवाइड की, उसका साथ में ये डाला है। ठीक है जी। तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट बोनाफाइड काम होता है, आपको जो है सेटिस्फाई करके भेजा जाएगा। एक तो ये हमारा Astrology से, एक टैरो रीडिंग से, और साथ के साथ न्यूमेरोलॉजी के साथ भी आपको हेल्प की जाएगी। कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो हम ठीक कर सकते हैं तो हम ग्रिड बना देंगे आपकी, ठीक है जी, ग्रिड बना के उसको ठीक किया जा सकेगा। और अगर कोई फिजिकल सिम्टम है तो उसके लिए रेकी हीलिंग का भी यहाँ पे प्रावधान है। क्रिस्टल्स के ऊपर मेरी काफ़ी रिसर्च है, तो मेरी वेबसाइट के ऊपर अगर आप विजिट करेंगे तो वहाँ पे आप क्रिस्टल्स खरीद सकते हैं जाके। वेबसाइट का नाम है गौतम क्रिस्टल्स डॉट कॉम, ठीक है जी। यहाँ पे आके आप क्रिस्टल्स बाय कर सकते हैं। तो you can purchase crystals यहाँ पे, जैसे कि मेरी वेबसाइट थोड़ी इस वक्त हैवी है इस वक्त, तो these are the crystals, और वहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं। You can buy the crystals on my website, and ये आपके लिए uh, एक नया सफ़र होगा क्रिस्टल्स के साथ। कई लोगों का क्रिस्टल्स के साथ बहुत ही अच्छा अनुभव होता है, उनके काफ़ी काम जो होते हैं क्रिस्टल्स के साथ बन जाते हैं। और जेम स्टोन्स के लिए भी आप मुझसे पूछ सकते हैं, because I also trade in gem stones. और मेरी वेबसाइट पे अगर आप लिंक को क्लिक करेंगे तो अमेज़ोन पे मेरे प्रोडक्ट्स जो हैं आपको दिख जाएंगे। अमेज़ोन पे जैसे कि मेरे क्रिस्टल्स वगैरह काफ़ी हैं, ठीक है जी। Thank you so much for this wonderful session with me, and thank you so much for listening to me. I am looking forward to serve you. अगर आप service लेना चाहते हैं किसी भी वक्त कॉन्टैक्ट कर लें, I will be happy to serve you. Thank you so much.